आपको इससे थोड़ा अच्छे से समझ में आएगा। देखो बेटा, अगर ये ये सरफेस टेंशन कम करेगा तो उससे एल्वियोलाई के जो जो कहते हैं ना कि ऐसे पिचकने के, कोलैप्स होने के चांसेस कम होते हैं। देखो, ठीक है, अब बेटा अब बेटा ध्यान से सुनना ये बात, ध्यान से। Hello everyone and welcome back to Raftaar series, और आज हम पढ़ेंगे breathing and exchange of gases. तो बेटा हमने प्रीवियस क्लास में ये lecture शुरू कर लिया था, टॉपिक शुरू कर लिया था, तो आज हम इसके बारे में कुछ और पढ़ेंगे और मुझे पूरा यकीन है कि तुम बच्चों ने lecture वन जरूर रिवाइज किया होगा। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो आज हम बेटा क्या पढ़ने वाले हैं, we are going to study human respiratory system, जो आपने लास्ट क्लास में किया था उसका थोड़ा part, mechanism of breathing and pulmonary volumes and capacities, right. चलो तो हम स्टार्ट करते हैं ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम, जहां हम पढ़ेंगे आज respiratory tree. ट्री ये बॉटनी कहां से आ गई जूलॉजी में, तो देखते हैं ये बॉटनी का जूलॉजी में क्या काम है। तो चलो, अगर बेटा आपको याद है एक बात अच्छे से सोचो सोचो, मैंने लास्ट क्लास में बताई थी कि हमारी ट्रैकिया होती है और वो दो में डिवाइड होती है, जिसे दो प्राइमरी ब्रोंकाई कहते हैं। याद आया? फ्लैशबैक में जाते हैं। चलो, दो आपके ब्रोंकाई में डिवाइड होती है, जिन्हें हम कहते हैं primary bronchi. So these are what? These are primary bronchi. अगर कोई पूछे कि ये प्राइमरी ब्रोंकाई कहां पर आते हैं या ट्रैकिया कौन से जगह पर दो में डिवाइड हो रही है, आपकी बॉडी में एग्जैक्ट लोकेशन पूछी है, तो आप बोलोगे trachea divide into two primary bronchi at fifth thoracic. अब देखो देखो अब बेटा हमारे पास एक ट्री बनता है। यहाँ पर क्या होता है, हमारे जो ये ट्यूब्स हैं, जैसे ट्रैकिया एक ट्यूब की तरह है, तो वो आगे बहुत सारे ट्यूब्स में खुलता है और ये एक ट्री बना देता है। तो इसको हमने क्या बोल दिया, ट्री बोल दिया। क्योंकि ये रेस्पिरेटरी सिस्टम का पार्ट है तो respiratory Tree बोल दिया। सिंस ये ट्रैकिया और ब्रोंकियोल से बनता है तो हमने इसको और क्या बोला, tracheo bronchial tree, tracheo bronchial tree, right. तो ये ट्री देखते हैं बेटा क्या चीज है, लेट्स सी। देखो आपकी ट्रैकिया थी, ट्रैकिया दो प्राइमरी ब्रोंकाई में डिवाइड हुई। अब प्राइमरी ब्रोंकाई सेकेंडरी ब्रोंकाई में डिवाइड होगी, लाइक दिस, राइट। तो ये अभी लेबल कर देते हैं साथ साथ। ये हमारी क्या थी बेटा, ट्रैकिया। ट्रैकिया ने क्या बनाया, प्राइमरी ब्रोंकाई। प्राइमरी ब्रोंकाई आगे किसमें बनी बेटा? सेकेंडरी ब्रोंकाई में, राइट। तो ऐसे करके ये आगे काफी चीजों में डिवाइड हो जाती है, ठीक है। सो हम यहाँ पर लिख देते हैं कि सबसे पहले ट्रैकिया बना, ट्रैकिया के बाद आपका बना बेटा प्राइमरी ब्रोंकाई। दो हुए हैं तो हम ब्रोंकाई बोलेंगे, अगर एक है सिंगुलर है तो हम ब्रोंकस बोलेंगे। तो प्राइमरी ब्रोंकाई किसमें खुला बेटा? सेकेंडरी ब्रोंकाई में। और सेकेंडरी ब्रोंकाई फिर ये आगे किसमें खुला? टर्शरी ब्रोंकाई में। किसमें खुला? टर्शरी ब्रोंकाई में, राइट। टर्शरी ब्रोंकाई फिर आगे ब्रोंकियोल्स में खुला, इनिशियल ब्रोंकियोल्स जो स्टार्टिंग के होते हैं, इनिशियल मतलब स्टार्टिंग, इनिशियल ब्रोंकियोल्स फिर आगे जाकर बेटा टर्मिनल ब्रोंकियोल में खुला, टर्मिनल ब्रोंकियोल्स। ब्रोंकाई ब्रोंकियोल्स में क्या फर्क होता है? ब्रोंकियोल्स थोड़े पतले होते हैं, राइट, ब्रोंकाई थोड़े मोटे होते हैं। टर्मिनल ब्रोंकियोल बेटा आगे खुला रेस्पिरेटरी ब्रोंकियोल्स में, रेस्पिरेटरी ब्रोंकियोल्स आगे जाकर खुला एल्वियोलर डक्ट्स में, एल्वियोलर डक्ट्स आके खुला बेटा आगे एल्वियोलर सैक में, और एल्वियोलर सैक में होते हैं ग्रेप लाइक स्ट्रक्चर जिनको हम कहते हैं एल्वियोलाई। तो ये, ये इस तरह से एक ट्री बनता है। चलो मैं आज ना आपके लिए कुछ बनाकर लेकर आई हूँ, आई होप आपको इससे थोड़ा अच्छे से समझ में आएगा। देखो बेटा, अगर ये आपका एक respiratory Tree है, दिस वन, ठीक है, ये आपकी ट्रैकिया है, ये आपकी ट्रैकिया है। ट्रैकिया आगे दो किसमें खुली? ट्रैकिया आगे दो प्राइमरी ब्रोंकाई में खुली। आप देख सकते हैं ये दोनों प्राइमरी ब्रोंकाई हैं। फिर वो आगे किसमें खुला बेटा? देखो आप देख सकते हैं ये सेकेंडरी में खुला। सेकेंडरी फर्दर किसमें खुला? टर्शरी में। फाइन। एक चीज अगर आपने यहाँ पे गौर से नोटिस करी होगी, रेड के ऊपर येलो कलर के स्ट्राइप्स हैं। Now what are these stripes? These are incomplete cartilaginous rings. आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर भी बनाए हैं, अगर थोड़ा आपको क्लियर है, if it is not then don't worry. ये बेटा देखो यहाँ तक आप देख सकते हो क्या है, कार्टिलेज के रिंग्स हैं। तो हमने लास्ट क्लास में क्या किया था कि कार्टिलेज के रिंग्स होते हैं इनकम्प्लीट कार्टिलेज के जो सी शेप होते हैं वो सिर्फ ट्रैकिया में नहीं होते, रादर ट्रैकिया से लेकर इनिशियल ब्रोंकियोल्स तक होते हैं। किया था ना लास्ट क्लास में। तो इस तरह से ये पूरा ट्री बनता है बेटा। इस पूरे ट्री को हमने दो पार्ट में डिवाइड किया है। कितने में? दो पार्ट में। फाइन। तो जो आपका नॉस्ट्रल्स होता है, जो हमने लास्ट क्लास में किया था, नॉस्ट्रल्स होता है, नॉस्ट्रिल के बाद फैरिंक्स आता है, फैरिंक्स के बाद लैरिंक्स आता है, देन ट्रैकिया आता है। यही किया था। तो ट्रैकिया से पहले क्या क्या पार्ट थे बच्चा आपके? इससे पहले आपका नोज था, राइट? नोज के बाद आपका फैरिंक्स था, फिर आपका लैरिंक्स था, फिर आपका ट्रैकिया आता है, राइट? तो नोज से लेकर, नोज से लेकर टर्मिनल ब्रोंकियोल्स तक हमने एक एरिया डिवाइड कर दिया, ठीक है। तो हम इसको कहते हैं कि ये आपका एक कंडक्टिंग पार्ट है। क्या है ये आपका एक conducting part. So right from here to here is your conducting part. क्या है बेटा ये? Conducting part, right. Whereas respiratory bronchiole से एल्वियोलाई तक आपका जो एरिया है वो है रेस्पिरेटरी पार्ट। क्या है वो? Respiratory part. अब हमने इन दोनों को किस बेसिस पे डिवाइड किया है? देखो बेटा, अब एयर अंदर गई आप में, फाइन, पर क्या एयर हर एक जगह से आपके ब्लड में पास कर सकती है? आपको भी पता है ना, जो एयर जाती है उसमें जो गैसेस होते हैं वो आपके ब्लड में जाते हैं, जाते हैं। तो क्या हर एक पार्ट केपेबल है इसको एयर को अंदर पहुंचाने में? नहीं, क्योंकि इनकी बनावट ऐसी है इन एरियाज की, इनकी कह लो जो है ना मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट कह लो, तुम जो मर्जी कह लो, कि वो ऐसी वॉल है इसकी, ये वहां से गैसेस को अंदर नहीं लेकर जा सकता। There will be no exchange of gases in the conducting part. Whereas respiratory part ऐसा पार्ट है जिसमें आपके गैसेस अंदर जा सकते हैं। फाइन, अब यहां तक तो बेटा आपको क्लियर हो गया होगा कि ब्रोंकियोल्स होते हैं। फाइन, इसके बाद वाली स्टोरी मैं आपको समझाती हूँ बड़ी आसानी से। देखो तुम अंगूर खाते हो ना, अंगूर का गुच्छा देखा है, देखा है ना? अब सोचो जो अंगूर का गुच्छा है वो पूरा एक जो छोटे वाला गुच्छा है, जैसे एक बड़ा गुच्छा होता है ना, उसमें बीच में छोटे छोटे अलग से गुच्छे बने होते हैं। तो जो पूरा एक गुच्छा है उसे हम बोलेंगे एल्वियोलर सैक। उसमें जो छोटे छोटे अंगूर हैं वो हैं आपकी एल्वियोलाई, और उसमें जो टहनियां हैं छोटी छोटी वो क्या है? एल्वियोलर डक्ट, जो आगे जाकर बड़ी टहनी में मिलेंगी, जो है आपकी रेस्पिरेटरी ब्रोंकियोल्स। तो इस तरह से बेटा नेचर ने बहुत ही ब्यूटीफुली आपको क्या दिया हुआ है, यहाँ पर पूरा सिस्टम दिया है और एक पेड़ के समान बनता है, तो इसे हम कहते हैं respiratory Tree. तो अब यहाँ पर हमने दो पार्ट करे, एक कंडक्टिंग पार्ट और एक रेस्पिरेटरी पार्ट। चलो इसको इमेज में भी देख लेते हैं। ये बेटा अगर आप देख सकते हो ये कंडक्टिंग पार्ट है जिसे कंडक्टिंग जोन भी बोल देते हैं। यू कैन सी है ब्रोंकस, लेफ्ट मेन ब्रोंकस मतलब प्राइमरी की बात करी है, फिर सेकेंडरी, फिर टर्शरी, टर्मिनल ब्रोंकियोल्स यहाँ पे है ना ये सारे, तो ये इस तरह से बन रहे हैं। आगे टर्मिनल ब्रोंकियोल आया, ठीक है, उसके बाद रेस्पिरेटरी ब्रोंकियोल्स आए, ये एल्वियोलर सैक है, इधर आप देख सकते हो ये पूरा एल्वियोलर सैक है, इसमें छोटे छोटे एल्वियोलाई हैं और बीच में इनके डक्ट्स हैं। तो ये पूरा आपका रेस्पिरेटरी जोन हुआ। तो अगर कोई आपको पूछे बेटा आउट ऑफ कंडक्टिंग जोन और रेस्पिरेटरी जोन और कंडक्टिंग पार्ट और रेस्पिरेटरी पार्ट कौन सा गैशियस एक्सचेंज नहीं करता, तो आप बोलोगे कंडक्टिंग पार्ट, राइट। फिर कंडक्टिंग पार्ट क्या करता है बेटा? आपके जो कंडक्टिंग पार्ट होता है उसमें यूजुअली सिलिएटेड एपिथेलियम होती है। कौन सी एपिथेलियम होती है? Ciliated. So it contains ciliated epithelium. अब आपको कुछ समझ आ चुका होगा, अगर इसमें सिलिएटेड एपिथेलियम है तो ये क्या करेगा? It will trap, it will trap the dust particles. It will trap the dust particles. और क्या करेगा? It will moist the air. It will moist the air. Clean तो कर ही रहा है ये ट्रैप करके, ये मॉइस्ट भी करेगा। सिंस इसमें कोई भी गैशियस एक्सचेंज नहीं होता, तो ऐसे पार्ट जहां पर गैशियस एक्सचेंज नहीं होता हम बोल देते हैं उनको एनाटॉमिक डेड स्पेस। क्या बोल देते हैं? Anatomic dead space. Why do you call it as anatomic dead space? Because there is no gaseous exchange. There is no gaseous exchange. Okay, anatomic dead space क्यों बोला है? एनाटॉमी मतलब एनाटॉमी, उसकी बनावट ही ऐसी है, उसकी लेयर्स ही ऐसी है कि वो डेड है क्योंकि वो गैशियस एक्सचेंज नहीं कर रहा। So right from nose to terminal bronchiole there is no exchange of gases. अब रेस्पिरेटरी जोन में क्या होता है? इसमें बेटा there is exchange of gases. Okay, अगर इसमें कभी भी कंफ्यूजन हो तो याद कर लेना कि रेस्पिरेटरी जोन में रेस्पिरेटरी आता है और ये शुरू रेस्पिरेटरी ब्रोंकियोल से ही होगा। And this will lead to the other structure जिसका नाम है आपका एल्वियोलाई, जो आपके मेन कह लो कि स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट है आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम के। आई होप बेटा आपको ये अच्छे से समझ आ गया होगा। देखो इसमें से क्वेश्चन कैसा फ्रेम होता है, आपको ये पूछेंगे इनमें से कौन सा रेस्पिरेटरी पार्ट है, ठीक है, या फिर पूछ सकते हैं किसमें गैशियस एक्सचेंज होता है, तो इस अकॉर्डिंग इसमें से आपको क्वेश्चन आते हैं। तो अल्टीमेटली ये एक ऐसी जगह पर जा रही है एयर जिसे हम कहते हैं alveoli, the grape like structure. Let's talk about the alveoli now. अब बेटा हम एल्वियोलाई की बात करेंगे। ओके, ऑल राइट, सो जैसे कि मैंने बताया बेटा, आपके जो एल्वियोलाई होते हैं दे आर ग्रेप लाइक। किसकी तरह है ये? Grape like, they are grape like, अंगूर की तरह है, ठीक है। अगर दोनों लंग्स में देखें कितनी एल्वियोलाई है हमारे पास, 300 मिलियन, मतलब we have enough surface area to exchange a lot of gases. इसका काम ही यही है कि ये क्या करता है बेटा, गैशियस एक्सचेंज करता है। So this is the main site, maximum gaseous exchange यहीं पे होगी, रेस्पिरेटरी ब्रोंकियोल में भी होगी, एल्वियोलर सैक ये सब एरियाज में होगी, पर मैक्सिमम एल्वियोलाई में होगी। So it is the main site of gaseous exchange, ठीक है। मेन जो कहते हैं ना एक्सचेंज यहीं पर होगा। तो चलो बेटा देखते हैं अब आपका जो ये गैशियस एक्सचेंज है, ये जहां पर होता है वो अंदर से कैसा दिखता है, देखें जरा। चलो तो let's draw a very quick diagram here. अगर बेटा ये आपका एल्वियोलाई है, क्या है ये? एल्वियोलाई। एल्वियोलाई में आपकी जो एपिथेलियम होती है वो फ्लैट सेल वाली होती है। कौन सी होती है? Flat cells. And flat cells are your simple squamous epithelium. तो यहाँ पर जो लेयर है वो कौन सी है बेटा? सिंपल स्क्वैमस की, simple squamous epithelium which forms a major portion. इसके अलावा कुछ स्पेशल सेल्स हैं इसमें, जैसे अभी बहुत सारे बच्चों ने मन में बोल भी दिए होंगे, टाइप टू एल्वियोलर सेल्स। कौन से सेल्स हैं ये? टाइप टू एल्वियोलर सेल्स। इनको टाइप वन भी कह देते हैं सिंपल स्क्वैमस वालों को। तो ये क्या हुआ बेटा? टाइप टू एल्वियोलर सेल। इसका क्या काम है? देखो जो टाइप टू एल्वियोलर सेल्स है वो एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट फॉस्फोलिपिड सिक्रीट करते हैं जिसका नाम है लेसिथिन। क्या नाम है? Lecithin. So it secretes lecithin. बेटा लेसिथिन का यहाँ पर क्या काम है? यहाँ पर देखो ये एल्वियोलाई की सरफेस है, इधर एयर आएगी, इन दोनों में जो लेसिथिन है वो सरफेस टेंशन कम करता है। ये सरफेस टेंशन कम करेगा तो उससे एल्वियोलाई के जो, जो कहते हैं ना कि ऐसे पिचकने के, कोलैप्स होने के चांसेस कम होते हैं। देखो इमेजिन करो तुम्हारे पास एक बलून है, नया नया पैकेट में से निकाला आपने, ठीक है, पैकेट में आते हैं ना बलून, हैप्पी बर्थडे पे फुलाते हो, तो वो देखो उसमें क्या होता है, वो चिपका होता है। आप ऐसे ऐसे करोगे कई बार उसकी स्किन दोनों चिपक जाती है, अलग नहीं होती। अगर मैं उसमें अब कुछ ड्रॉप ऑफ ऑयल डाल दूं तो अब तो वो चिपकेगा नहीं ना, अब तो वैसे रगड़ खाएगा। वैसे ही आपका लेसिथिन काम करता है। लेसिथिन क्या करता है? Lecithin reduces surface tension.
Surface tension that that prevents collapse of alveoli, right? और जो चीजें सरफेस टेंशन को कम करती हैं उनके लिए हम एक टर्म भी यूज करते हैं, लेसिथिन एक्ट एज सर्फेक्टेंट। ठीक है, ये एक सर्फेक्टेंट की तरह काम कर रहा है। तो ये तो हुए बेटा आपके टाइप टू एल्वियोलर सेल। इसके अलावा एक और तरह के सेल हैं, क्या नाम है उनका? They are dust cells. What are they? They are dust cells. Dust cells को हम और क्या कहते हैं? Alveolar macrophages. They are basically, they are basically associated with immunity. Macrophage क्या करता है बच्चे? मैक्रोफेज कहीं पे भी आ जाए उसका एक ही काम है, टू इनगल्फ द माइक्रोब्स या टूटी फूटी जो भी चीजें हैं उनको इनगल्फ कर लेना, खा जाना, जिसे हम फैगोसाइटोसिस कहते हैं। सो इसका काम क्या है बेटा? फैगोसाइटोसिस। ठीक है, और ये है आपका lumen, the centre part of the alveoli. तो ये हमने बनाया एल्वियोलाई और एल्वियोलाई के तीन cell, simple squamous epithelium cells, then type two alveolar cell and the dust cells और द एल्वियोलर मैक्रोफेजेस। तो बेटा ये सेल होते हैं एल्वियोलाई में। एंड आपको भी पता है जो आपका एल्वियोलाई होता है उसमें गैसियस एक्सचेंज होती है। हाउ, लेट्स सी। देखो एल्वियोलाई को हम कहते हैं it's a highly muscular organ, मतलब इसमें ब्लड सप्लाई बहुत ज्यादा होगी, हाईली वैस्कुलर। वाजा वर्ड हम ब्लड वेसल के लिए यूज करते हैं, a lot of blood supply. तो बेटा यहाँ पर कैपिलरीज होंगी, कैपिलरीज होंगी। तो इमेजिन करो यहाँ पर एक ब्लड वेसल है लाइक दिस, इसके अराउंड। तो एल्वियोलाई में एयर जो आ रही है वहां से ऑक्सीजन इसके अंदर चली जाएगी, यहाँ से CO2 उठा ली जाएगी लाइक दिस। ओके, तो इस तरह से इसमें सबसे ज्यादा गैसियस एक्सचेंज होता है। और जैसे हमने लास्ट क्लास में किया था क्यूटेनियस Respiration में, अगर स्किन बहुत ज्यादा वैस्कुलर है तो उसमें से गैसियस एक्सचेंज भी ज्यादा होगा, राइट। ओके, तो ये था बेटा alveoli and your respiratory tree. I hope आपको ये समझ में आया होगा। आगे चलते हैं और ऑलराइट, और हम पढ़ते हैं कि क्या-क्या स्टेप्स होते हैं Respiration के। ओके, अ, सबसे पहला स्टेप Respiration का, Breathing और pulmonary ventilation by which atmospheric air is drawn in and CO2 rich air is released out.
देखो Respiration क्या बताया था मैंने, मैंने बताया था कि आपका जो सेल्स हैं वो ऑक्सीजन लेते हैं और अपने फूड को तोड़ते हैं, यही होता है Respiration, ठीक है। बट Respiration को करने के लिए भी तो कितने प्रोसेस, कितना कुछ तामझाम करना पड़ेगा ना। तो सबसे पहले तो हमें Breathing करनी पड़ेगी, एयर, फ्रेश एयर अंदर लेके जाना और फाउल एयर बाहर। एंड यही वेंटिलेशन में होता है, यही होता है ना वेंटिलेशन में, आप खिड़की खोल देते हो फ्रेश एयर अंदर आए, ऐसे करते हो ना। सो Breathing को इसलिए हम वेंटिलेशन भी बोल देते हैं, pulmonary ventilation. And pulmonary word हम किसके लिए यूज करते हैं? हम लंग्स के लिए यूज करते हैं। किया था ना पल्मोनरी Breathing, किया था, ब्रैंकियल गिल्स वाली, स्किन वाली, क्यूटेनियस, लंग्स वाली पल्मोनरी किया था ना। अगर नहीं याद तो मतलब आपने अच्छे से नहीं पढ़ा। By which atmospheric air is drawn in, मतलब बाहर की हवा हम अंदर लेते हैं एंड CO2 वाली एयर हम बाहर फेंक देते हैं। Diffusion of gases O2 and CO2 across alveolar membrane, तो हमने जो अभी किया था कि एल्वियोलाई में से गैसियस एक्सचेंज होता है, फिर that is the second step. अब उसमें बेटा जब गैस आ गई ब्लड में वो ट्रांसपोर्ट होगी, राइट, फिर उसके बाद वो सेल के पास जाएगी, that is diffusion of O2 and CO2 between blood and tissues, and फिर उस ऑक्सीजन को सेल उठाएँगे और उसका यूज करेंगे। ये सारी चीजें हमें पढ़नी है step by step in this chapter. So let's begin with the first one. First one क्या कह रहा है? Breathing, पल्मोनरी वेंटिलेशन। कैसे होती है Breathing, इतना इंपॉर्टेंट स्टेप आपकी बॉडी कैसे परफॉर्म करती है, it's really really very interested. चलो आगे चलते हैं, पढ़ते हैं Breathing क्या होता है, कैसे होता है। तो Breathing तो बेटा मैंने आपको बता दिया क्या होता है, आप फ्रेश एयर अंदर लेते हो, फाउल एयर बाहर फेंकते हो, right. So you are taking in the fresh air and removing out the foul air. So इसी सेंटेंस को हमने कुछ शब्द दे दिए। Taking in the fresh air को हमने बोल दिया इंस्पायरेशन, एंड टेकिंग आउट और removing the foul air, the bad air, जो गंदी हवा है उसे बाहर निकालना, CO2 rich air को बाहर निकालना, उसको हमने टर्म क्या दे दिया बेटा, एक्सपायरेशन दे दिया, ठीक है। सो Breathing में दो मेन प्रोसेस होते हैं, क्या? Inspiration, that is taking in the fresh atmospheric air, right, then expiration, removing और removal out, removal of CO2 rich air, from the lungs. So in and out of the air, हम इसे वेंटिलेशन भी कह सकते हैं। क्या यूज कर सकते हैं वर्ड? वेंटिलेशन। तो Breathing में ये दो मेन प्रोसेस होते हैं बेटा, कॉपी में लिखो कि एक inspiration, taking in the fresh atmospheric air, दूसरा expiration, removal of CO2 rich air from the lungs. Okay, मुझे पता है बहुत से बच्चे अभी भी कॉपी नहीं बनाते, बस खोल के आराम से बस देखते रहते हैं, हाँ ठीक है सुन रहे हैं, बट उससे कुछ नहीं होने वाला, ट्रस्ट मी, कुछ नहीं होगा। जब तक तुम कॉपी में नहीं लिखोगे तुम्हारे ब्रेन को कुछ समझ में नहीं आएगा। So you have to write this down in your notebook and make good notes. You promise me in the first class कि आप अच्छे से पढ़ाई करोगे, नोट्स बनाओगे, और बहुत से बच्चे अभी ऐसा नहीं कर रहे हैं तो वो गंदे बच्चे हैं। चलो अब बेटा ये एयर का अंदर आना बाहर जाना कैसे होता है, हाउ इज इट पॉसिबल? क्या लगता है आपको? लिखा है ऊपर, अगर आप लाइन पढ़ रहे हैं ऊपर तो आपको कुछ तो समझ आएगा। The movement of air into and out of the lung is carried out by creating a pressure gradient between the lungs and the atmosphere. तो हम एक प्रेशर ग्रेडियंट या प्रेशर डिफरेंस क्रिएट करते हैं जिससे एयर मूव करती है इन या आउट। ठीक है, यहाँ पे कौन सा कॉन्सेप्ट चलता है? The air moves from the area of high pressure to low pressure. ये सुना सबने? ये आप उसमें भी पढ़ते हो ना यार, केमिस्ट्री में। आपकी एयर मूव करती है बेटा high pressure to low pressure, right? और यहाँ पर आपने एक लॉ पढ़ा होता है कि pressure is inversely proportional to volume, ये भी पढ़ते हो, राइट? तो जब भी हमें एयर को अंदर लेकर आना है बॉडी के अंदर, listen to me very carefully, हमने इंस्पायरेशन करनी है तो हमें क्या करना होगा? मान लो ये बॉडी है, ये बाहर एटमॉस्फेयर है, तो हमें एयर को अंदर लेकर आना है and air move from area of high pressure to area of low pressure. अगर हमें अंदर प्रेशर कम करना है तो हमें वॉल्यूम को एडजस्ट करना होगा। दैट मींस अगर प्रेशर और वॉल्यूम का इनवर्सली प्रोपोर्शनल का है रिश्ता, तो हमें वॉल्यूम को क्या करना होगा बेटा, बढ़ाना होगा। देखो वॉल्यूम तो हमारी कंट्रोल में है, हम अपनी कैविटी को बढ़ा सकते हैं, कम कर सकते हैं, ठीक है। तो ये इंस्पायरेशन में हम करते हैं। अगर एक्सपायरेशन है अगर एक्सपायरेशन है मतलब एयर को हमें बाहर फेंकना है, ये बॉडी है, एयर को हमें क्या करना है बेटा, बाहर फेंकना है, ठीक है। तो air move from high pressure to low pressure, अंदर प्रेशर ज्यादा होना चाहिए, बाहर कम होना चाहिए। अगर प्रेशर ज्यादा करना है तो वॉल्यूम क्या करना होगा तुम्हें, वॉल्यूम कम करना होगा। Fine, so this is how यही आपकी बॉडी करती है एयर को मूव करने के लिए। ये बेटा अभी मैं फंडामेंटल समझा रही हूँ, बेसिक समझा रही हूँ। तो अगर हमारी बॉडी को एयर को अंदर लेना है तो उसको वॉल्यूम बढ़ाना होगा, अगर बाहर फेंकना है तो उसे वॉल्यूम कम करना होगा। अब वॉल्यूम किसका बढ़ाना है किसका कम करना है, लेट्स डिस्कस दैट, ठीक है। पूरी बॉडी का तो नहीं होगा ना यार। देखो लंग्स कहाँ पे प्रेजेंट है, लंग्स कहाँ प्रेजेंट है, थोरेक्स में, लास्ट क्लास में किया था, थोरेसिक कैविटी में जो उसके बीच में होती है। फाइन, तो थोरेसिक कैविटी में आपके लंग्स प्रेजेंट है। तो पहली कैविटी बेटा आपके पास क्या है, thoracic cavity. Okay all right, चलो पहली कैविटी बच्चों आपके पास क्या है, आपके पास है थोरेसिक कैविटी, जिसमें क्या प्रेजेंट है, लंग्स प्रेजेंट है। ये आपके हुए लंग्स, ठीक है। This is left lung, this is right lung, तो ये लंग्स हो गए। ओके, अब बेटा एक कैविटी हुई thoracic cavity which is this. उसके बाद एक कैविटी हमने वो भी करी थी जो प्लूरा में होती है, प्लूरल कैविटी, याद है? एक डबल लेयर इसके राउंड थी, थी ना एक डबल लेयर, यहाँ पे बनाई थी कल, एक डबल लेयर थी इसके राउंड, तो उसमें भी एक कैविटी है, क्या नाम है इस कैविटी का, pleural cavity. So this is pleural cavity. Okay, अब बेटा एक और कैविटी है जिसके अंदर एयर जा रही है, जो एल्वियोलाई के अंदर ल्यूमन बनाया था, उस कैविटी को मैं क्या कहती हूं, जो ये वाली है, पल्मोनरी कैविटी, पल्मोनरी कैविटी, ठीक है। ये तीन स्पेसेस, ये तीन कैविटी हमें होती है। बेटा जब भी हमें इनहेलेशन करनी है तो हमें वॉल्यूम बढ़ानी है। सबसे पहले थोरेसिक कैविटी का वॉल्यूम बढ़ता है, प्लूरल कैविटी का बढ़ता है और पल्मोनरी कैविटी का बढ़ता है। तो जब भी हमें इनहेलेशन करवानी है हमें तीनों कैविटी का वॉल्यूम बढ़ाना होता है, फिर जिससे बेटा आपका सबका प्रेशर कम हो जाता है। जब मुझे एक्सपायरेशन करनी है तो मैंने वॉल्यूम किसका कम करना है, इन तीनों का कम करना है, जिससे प्रेशर बढ़ेगा, एयर मूव होगी। ये कॉन्सेप्ट है। अब ये वॉल्यूम कैसे बढ़ेगा, कैसे कम होगा, how these are going to expand, ये कैसे अपने आप का वॉल्यूम बढ़ाएँगी, ये देखेंगे, ठीक है। अब देखो होता क्या है, जब भी इंस्पायरेशन होती है बेटा, इंस्पायरेशन के टाइम पे मसल्स इन्वॉल्व होती हैं। क्या इन्वॉल्व होती है? मसल्स। फाइन। देखो हमारे पास क्या क्या मसल्स हैं, what muscles do we have. First of all हमारे पास एक हड्डी होती है वेंट्रल सरफेस पे जिसका नाम है स्टर्नम, और पीछे होते हैं थोरेसिक वर्टिब्रे। क्या होते हैं? Thoracic vertebrae. साइड पे लगे होते हैं रिब्स लाइक दिस, और ये पूरा बनता है आपका रिब केज। क्या बनता है बेटा? रिब केज, जो हमने प्रीवियस क्लास में किया था। फाइन, सो इसको लेबल कर देते हैं। This is your sternum, this is your ribs and this is your thoracic vertebrae. Okay, अब we have some set of muscles present between the ribs. हमारे पास कुछ मसल्स प्रेजेंट है जो रिब्स में होते हैं, एक जो बाहर की तरफ होती है मसल्स और वो जो अंदर की तरफ होती हैं। ठीक है, जो मसल बाहर की तरफ होती है उसको हम बोलते हैं एक्सटर्नल इंटरकॉस्टल मसल। क्या बोलते हैं? एक्सटर्नल इंटरकॉस्टल मसल, राइट। जो अंदर की तरफ होती है उसे बोलते हैं इंटरनल, क्योंकि वो अंदर की तरफ है, इंटरकॉस्टल मसल। ओके, अगर ये मेरे पास रिब्स हैं, ठीक है, ये आउटर सरफेस है, तो एक्सटर्नल इधर होगी, इंटरनल इधर होगी। ठीक है, अब इसके अलावा बेटा यहां पर एक चीज होगी मस्कुलर फ्लैप, याद है? मस्कुलर फ्लैप जो क्या करता है, जो थोरेक्स और एब्डोमेन में बॉडी को डिवाइड करता है, ये है आपका डायफ्राम। सिंस मैंने कहा डायफ्राम एक मस्कुलर फ्लैप है, तो इसमें जो मसल्स होती हैं उनका नाम है फ्रेनिक मसल्स। क्या नाम है? फ्रेनिक मसल्स। ठीक है, ये याद रखना यार, पहले हम मसल्स पढ़ते हैं क्योंकि ये मसल बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं Respiration का, और इसी से ही वॉल्यूम बढ़ता या कम होता है। फाइन, सो अब देखते हैं बेटा इंस्पायरेशन में क्या होगा। जब भी इंस्पायरेशन होती है बेटा, जब भी इंस्पायरेशन होती है, एक इंस्पायरेशन वो होती है जो अभी आप पढ़ते वक्त कर रहे हो, कर रहे हो ना, नॉर्मल इंस्पायरेशन, इसमें आप कोई भी एफर्ट नहीं लगा रहे एक्स्ट्रा। सो हमारे पास एक इंस्पायरेशन होती है नॉर्मल और एक होती है फोर्सफुल, जो आप एक्सरसाइज योगा वगैरह के टाइम पर करते हैं। सो, बेटा जब भी आपकी नॉर्मल इंस्पायरेशन होती है उसमें दो मसल इन्वॉल्व होती है, देखते हैं कौन सी।
एक मसल इन्वॉल्व होगी एक्सटर्नल इंटरकॉस्टल मसल, तो इन पे हम ब्रैकेट में I N लिख रहे हैं क्योंकि ये इंस्पायरेशन करती है। एक डायफ्राम मसल, ठीक है। तो ये दोनों मसल आपकी नॉर्मल इंस्पायरेशन कंट्रोल करेंगे। याद रखना इंस्पायरेशन में मैम ने क्या कहा था, इंस्पायरेशन के टाइम पे आपको एयर अंदर लेना है, अंदर प्रेशर कम करना है, तो हमें वॉल्यूम बढ़ाना है इनसाइड द बॉडी, ठीक है, हमें ये करना है। ओके बेटा, ये याद रखना। तो नॉर्मल इंस्पायरेशन के टाइम पे I have told you there are two set of muscle, एक phrenic muscle which are diaphragm muscles और दूसरी एक्सटर्नल इंटरकॉस्टल मसल्स। ये दोनों मसल्स बेटा इन्वॉल्व होती हैं, ठीक है। जब ये मसल कॉन्ट्रैक्ट करती हैं तो क्या होता है, जब फ्रेनिक मसल कॉन्ट्रैक्ट करेगी, जब फ्रेनिक मसल कॉन्ट्रैक्ट करेगी तो डायफ्राम जो हमेशा डोम शेप होता है, करवाया था लास्ट क्लास में, जो ऐसे कर्वी होता है, डोम शेप होता है, वो नीचे आ जाएगा और फ्लैट हो जाएगा। इमेजिन करो, इमेजिन करो बेटा, तुम्हारे पास ये बॉडी है, ये बॉडी है, ठीक है, इसमें डायफ्राम ऐसे प्रेजेंट है नॉर्मल कंडीशन पे, फाइन। अब मेरा जब ये डायफ्राम की फ्रेनिक मसल कॉन्ट्रैक्ट करेंगी तो वो ऐसे नीचे आ जाएगा, नीचे आ गया, जिससे वॉल्यूम बढ़ जाएगा। बढ़ गया ना वॉल्यूम, पहले इतना था, अब उसके कॉन्ट्रैक्ट करने से जब वो नीचे आया, फ्लैट हुआ डायफ्राम, तो बॉडी का थोरेसिक कैविटी का वॉल्यूम बढ़ गया, बढ़ा ना। So here the volume of thoracic cavity it increases, but किस एक्सिस में? एंटीरियर पोस्टीरियर एक्सिस में। हमारी एक होती है डोर्सो वेंट्रल एक्सिस, मतलब ये वाली साइड मेरी डोर्सल, ये वाली वेंट्रल, ये वाली dorsal. So this is my dorsal side, this is my ventral side. एक होती है एंटीरियर पोस्टीरियर, हेड एंटीरियर पे है, मेरे पैर पोस्टीरियर पे है, ठीक है। तो ये ऊपर से नीचे ऐसे वॉल्यूम बढ़ा रहा है, तो इसे मैंने कहा कि it is increasing the volume in anterior posterior axis, ठीक है। तो इस तरह से डायफ्राम आपका वॉल्यूम बढ़ाता है। तो चलो इसे लिखते हैं बेटा, क्या किया इसने, जब ये कॉन्ट्रैक्ट हुआ, डायफ्राम फ्लैटन्स, उससे क्या हुआ, it increases the volume of thoracic cavity in anterior posterior axis. और बेटा ये सीधी सी बात है, जब भी थोरेसिक कैविटी का वॉल्यूम बढ़ेगा तो बाकियों के भी बढ़ेंगे, पल्मोनरी कैविटी का भी बढ़ेगा, और अल्टीमेटली प्रेशर क्या होगा, there is decrease in pressure. और जब प्रेशर कम होगा तो क्या होगा, अगर अंदर वॉल्यूम बढ़ा प्रेशर कम हुआ तो बाहर हाई प्रेशर पे है एयर, वो अंदर आएगी, air will move in, air will move in. ठीक है, ओके। दूसरी बात, अब दूसरी जो मसल हमने की एक्सटर्नल इंटरकॉस्टल मसल, जो आपके रिब्स के बीच में है, ठीक है, ये जब कॉन्ट्रैक्ट करती है, मान लो इसने कॉन्ट्रैक्ट किया, ठीक है, ये क्या करती है, आपके रिब केज को ऊपर और बाहर की तरफ लेकर आती है, ऊपर और बाहर ऐसे। तो मतलब मेरा डोर्सोवेंट्रल एक्सिस में क्या बढ़ा, वॉल्यूम बढ़ा, ऊपर और बाहर। फोर्सफुल इंस्पायर करो, आपको फील होगा कि आपकी चेस्ट ऊपर आ रही है, आती है ना फोर्सफुल में, तो नॉर्मल में आपको इतना फील नहीं होता अनटिल अनलेस आप बहुत ज्यादा ऑब्जर्व करो। तो जब भी आपका बेटा एक्सटर्नल इंटरकॉस्टल मसल कॉन्ट्रैक्ट करेगी तो it will elevate, that means ऊपर लेकर आना किसको, रिब केज को, जिससे वॉल्यूम कौन सी एक्सिस में बढ़ेगा, डोर्सोवेंट्रल एक्सिस में बढ़ेगा, लाइक दिस। और जिससे वॉल्यूम बढ़ेगा तो प्रेशर कम होगा and air will move in. So क्या लिखे हम यहाँ पर, इसने कॉन्ट्रैक्ट किया तो it will elevate the rib cage. कैसे, अपवर्ड मतलब ऊपर की तरफ और बाहर की तरफ, दैट इज आउटवर्ड। उससे क्या होगा बेटा, ऊपर और बाहर की तरफ आएगा तो क्या होगा, there will be increase in volume in dorsoventral axis, dorsoventral axis, जिससे there will be decrease in pressure and air will move in. ठीक है, ये हुआ आपका जब आपकी ये दो मसल कॉन्ट्रैक्ट करती हैं। अब व्हाट अबाउट फोर्सफुल? फोर्सफुल में क्या होता है बेटा, कुछ एडिशनल, अ, मसल्स होती हैं जो आपके, अ, रिब केज की तरफ जुड़ी होती हैं, राइट। तो मैं आपको कुछ मसल्स के नाम बता रही हूँ, कौन सी मसल्स हैं इसमें इन्वॉल्व, स्टर्नोक्लीडोमास्टॉइड, Scalene and pectoralis minor. ये मसल कहाँ होती है बेटा? आपके नेक के अराउंड होती हैं। जैसे ये स्टर्नोक्लीडोमास्टॉइड इधर होगी, उसके पीछे स्केलीन होगी, ऐसे पेक्टोरलिस माइनर आएगी, ऐसे, ठीक है। तो अल्टीमेटली ये किसको ज्वाइन कर रहे हैं? रिब केज को ही कर रहे हैं ना। तो मतलब जब ये मसल ऐसे कॉन्ट्रैक्ट होगी तो रिब केज ऊपर उठेगा, उठेगा ना ऐसे, राइट। अगर मैं बोलूं मेरे यहाँ पर मसल्स हैं तो ये जब कॉन्ट्रैक्ट होगी तो मेरा रिब केज और ऊपर उठेगा। तो फोर्सफुल इंस्पायरेशन में यही होता है, जब ये तीनों muscles, these are three muscles, right, जब ये तीनों मसल कॉन्ट्रैक्ट करती हैं तो क्या होता है, नॉर्मल से ज्यादा रिब केज एलिवेट होता है, नॉर्मल से ज्यादा रिब केज ऊपर बाहर उठता है, जो आपको फील होता है, फिर फील होता है ना चेस्ट बाहर आई है ना। तो वैसे ही जब ये कॉन्ट्रैक्ट करती है तो क्या होता है, there is the rib cage will elevate more, जिससे देयर विल बी, आपको भी पता है, ज्यादा वॉल्यूम और ज्यादा pressure, air will move in. So इस तरह से बेटा आप इंस्पायर करते हो, दैट मींस इनहेल करते हो। तो इंस्पायरेशन के लिए हम एक और टर्म भी यूज कर सकते हैं, इनहेलेशन, ठीक है, दोनों सेम बात है। तो इसमें आप नॉर्मली करते हो जैसे इस टाइम आप पढ़ते वक्त कर रहे हो, और फोर्सफुल भी कर सकते हो जब आप योगा शोगा कर रहे होते हो, ठीक है। जब नॉर्मल कर रहे हो तो उसमें कौन सी मसल इन्वॉल्व है, phrenic muscle of diaphragm and external intercostal muscle जो रिब्स में होती हैं, फाइन। और फोर्सफुल में ये तीनों मसल्स इन्वॉल्व हैं, ये आपके रिब केज के राउंड होती हैं, नेक की तरफ जाती हैं। अल्टीमेटली हर कोई क्या कर रहा है, what is the end product, increase in volume, decrease in pressure, जिससे air will move in from high pressure to low pressure. Similarly बेटा आपका एक्सपायरेशन होगा। एक्सपायरेशन में क्या होता है, ये भी दो तरीके का होता है बेटा, एक नॉर्मल और एक forceful. Normal and forceful, normal and forceful. Normal तो बिल्कुल नॉर्मल है, बिल्कुल नॉर्मल। जो भी मसल इनहेलेशन में कॉन्ट्रैक्ट हुई वो रिलैक्स हो जाएगी। अगर वो रिलैक्स होगी तो हर चीज अपनी पुरानी पोजीशन पे आ जाएगा, ठीक है। मान लो यहाँ पर आपका डायफ्राम नीचे आ गया था, आ गया था ना, अब वो वापस दोबारा यहाँ चला जाएगा। उससे आपका वॉल्यूम क्या होगा बेटा, कम, प्रेशर ज्यादा, and air will move out. कैसे देखते हैं, एक्सपायर यहाँ पर हमें क्या करना है बेटा, बॉडी में अगर हमें एयर बाहर फेंकनी है लाइक दिस, तो हमें हाई प्रेशर अंदर करना पड़ेगा, लो प्रेशर बाहर, ये ग्रेडियंट क्रिएट करना पड़ेगा। तो अगर प्रेशर यहाँ ज्यादा करना है, यहाँ वॉल्यूम क्या करना पड़ेगा आपको, कम करना पड़ेगा, जस्ट ऑपोजिट टू इंस्पायरेशन। तो नॉर्मल में क्या होता है, all the muscles of inhalation relaxes, right? Everything comes to normal position. Everything में क्या आता है बेटा? आपका डायफ्राम, आपका थोरेसिक कैविटी का वॉल्यूम दोबारा वापस वही आ जाएगा। Everything comes to normal position, जिससे क्या होगा? देयर इज कंपैरिजन में decrease in volume, increase in pressure, air will move out. ठीक है, फोर्सफुल में वी नीड अनदर मसल। कौन कौन सी मसल रह गई थी जो हमने लास्ट बनाई थी, लास्ट में मसल बनाई थी ना, ये दोनों मसल तो हमने यूज करी इनहेलेशन में। This one is used in exhalation, internal intercostal muscle. Let's see now. Forceful में बेटा एक तो इंटरनल इंटरकॉस्टल मसल इन्वॉल्व है, that I have told you. इसके अलावा एक और भी मसल है, कौन सी बोलोगे मैम आज तो आपने मसल मसल कर दिया, बहुत बड़ा आसान है यार, बस समझ लो थोड़ा सा। फोर्सफुल में बेटा हमारे पास एक मसल है जिसका नाम है इंटरनल इंटरकॉस्टल और दूसरी है आपकी एब्डोमिनल मसल, एब्डोमिनल मसल। अब ये कौन सी मसल्स हैं? सिक्स पैक्स बनाते हैं ना लोग, ये वाली, तो यहाँ पे मसल्स होती हैं। अब ये मसल आपके पेट के अंदर नहीं है, बॉडी वॉल में है। कहाँ पर है? बॉडी वॉल में। तो आप कभी देखते हो कि जब आप सिटअप्स वगैरह लगाते हो तो यहाँ पे भी क्रैम्प्स पड़ते हैं, पड़ते हैं ना, तो ये, ये मसल्स बेचारी यूज हो रही होती हैं उस टाइम पे, इनमें लैक्टिक एसिड बन जाता है। फाइन, तो बेटा ये मसल भी आपका फोर्सफुल एक्सहेलेशन में हेल्प करती हैं। कैसे? लेट्स सी। सबसे पहले इंटरनल इंटरकॉस्टल की बात करते हैं। ये मसल क्या करती है? इंटरनल इंटरकॉस्टल मसल जब भी कॉन्ट्रैक्ट करेगी, it will work opposite to external intercostal. ठीक है, एक्सटर्नल इंटरकॉस्टल क्या कर रही थी? ऊपर और बाहर लेकर आ रही थी। ये क्या करेगी? अंदर और नीचे, अपवर्ड, आउटवर्ड, इनवर्ड, डाउनवर्ड। ठीक है, तो ये इस तरह से काम करती है, बिल्कुल एक्सटर्नल के ऑपोजिट। सो जब ये कॉन्ट्रैक्ट करेगी, it will move the rib cage inward and downward, जिससे बेटा क्या होगा, वो ऊपर बाहर लेके आ रहा था तो थोरेसिक कैविटी एक्सपैंड हो रही थी, तो ये कैसे लेके आएगा, ऐसे और ऐसे, तो थोरेसिक कैविटी क्या होगी, कम हो जाएगी, जिससे उसका वॉल्यूम और कम हो जाएगा। So there is decrease in volume, there is increase in pressure, air moves out.
सिंपल। अब एब्डोमिनल मसल की बात करते हैं। जब ये मसल कॉन्ट्रैक्ट करती है बेटा तो ये क्या करती है, ये जितने भी विजरा है, मतलब ऑल योर ऑर्गन्स, यहाँ पे आपकी टमी है, आपका स्टमक है, आपका इंटेस्टाइन है, इसको पुश करती है डायफ्राम की तरफ। सो इट विल, हम विजरा किसको कहते हैं, जो भी यहाँ पर हमारे ऑर्गन्स होते हैं ना टमी में इधर, उनको हम विजरल ऑर्गन्स कह देते हैं। So it will push all my organs towards the diaphragm, जिससे डायफ्राम को जोर लगता है और वो और कर्व्ड हो जाता है लाइक दिस, ठीक है। तो ये मसल क्या करती है, अगर ये मेरी बॉडी है, ये मेरा डायफ्राम है, ठीक है, अब ये मसल जब कॉन्ट्रैक्ट करेगी तो ऑर्गन्स को और ऊपर ले आएगी, जिससे डायफ्राम और आर्क्ड हो जाएगा और डोम शेप हो जाएगा, जिससे अब ये जो वॉल्यूम है बेटा, अब ये क्या हो गया, वॉल्यूम कम, पहले तो इतना था, ठीक है, अब ये वॉल्यूम क्या हो गया, कम हो गया थोरेसिक कैविटी का। So ultimately what I am trying to say is, जब ये मसल कॉन्ट्रैक्ट करेगी it will push the viscera, push the viscera towards diaphragm, towards what, diaphragm, diaphragm becomes more arched, ज्यादा आर्क्ड हो जाएगा, ठीक है, जिससे वॉल्यूम कम, प्रेशर ज्यादा, एयर मूव्स आउट। तो बेटा इसमें आपको बस अगर ये फंडा क्लियर है और मसल याद है, तुम अपने आप दिमाग लगा लोगे इसमें, ठीक है। तो याद रखना है air move from high pressure to low pressure, और आपको एक्सपायरेशन में क्या करना है और इनहेलेशन में क्या करना है। एक्सपायरेशन नॉर्मल नॉर्मल होता है, इसमें ज्यादा आपको मैथ्स वगैरह फिजिक्स लगाने की जरूरत नहीं है। इसमें आपको दो मसल याद करनी है, एब्डोमिनल मसल और इंटरनल इंटरकॉस्टल। इंटरनल एक्सटर्नल के ऑपोजिट काम करता है। एब्डोमिनल से थोड़ा याद कर लेना ये वाली स्टोरी कि जब भी ये एब्डोमिनल मसल कॉन्ट्रैक्ट करेगी तो आपके पेट वेट को ऊपर दे मारेगी। तो ये था बेटा आपका पल्मोनरी वेंटिलेशन, Breathing, कि कैसे आप सांस लेते हो, how you inhale and how you exhale. तो एक लंबी सांस और लेते हैं और आगे बढ़ते हैं बेटा। तो on an average we say a healthy human breathe around 12 to 16 times per minute. इसको याद रखना इस वैल्यू को। हम एक मिनट में कितनी बार सांस लेते हैं बेटा? 12 से 16 बार, ठीक है। और इसको हम मेजर भी कर सकते हैं, यस, और उस इंस्ट्रूमेंट का नाम है स्पायरोमीटर, जो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। दिस इज योर स्पायरोमीटर, ठीक है।
ये बेटा इसमें ये जो ट्यूब सी दिख रही है आपको, इस ट्यूब में इनहेल करते हैं, उसके बाद जो भी एयर आप, अ, इनहेल करते हो उसकी वैल्यू यहाँ पर आ जाती है। Fine. So the volume of air involved in breathing movements can be estimated by using a spirometer. कौन सा instrument? Spirometer, which helps in clinical assessment of pulmonary function. तो इसमें आप देख सकते हो कि क्या आपके लंग्स प्रॉपरली काम कर सकते हैं, बिकॉज हर एक की एक वैल्यू होती है, वो आगे हम पढ़ेंगे वॉल्यूम्स एंड कैपेसिटीज में। तो अगर वो वॉल्यूम कैपेसिटी ऊपर नीचे होती है तो that can tell the person या दैट कैन टेल कि उस बंदे को लंग्स में कोई प्रॉब्लम वो है या फिर नहीं है। ठीक है, चलो तो आगे बेटा हम पढ़ते हैं pulmonary volumes and capacities. So what is a pulmonary volume? The volume of air, volume of air taken in or out, taken in or out. आप कितना अमाउंट ऑफ एयर अंदर लेते हो बाहर लेते हो वो है बेटा आपका पल्मोनरी वॉल्यूम। अब कई पल्मोनरी वॉल्यूम्स को आप जोड़ोगे तो वो बन जाएगी capacity. So what is the capacity? Total of pulmonary volume. Okay, pulmonary word क्यों यूज किया है हमने? क्योंकि यहाँ पर हम लंग्स की बात कर रहे हैं। ऑलराइट, सो बेटा हमारे पास पल्मोनरी वॉल्यूम्स कितनी हैं? How many are there? We have four pulmonary volumes. Four pulmonary volumes. क्या क्या है बेटा वो? एक है आपके पास इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, अभी सिर्फ नाम याद करो, आगे सब बताऊंगी। एक है आपके पास tidal volume, expiratory reserve volume and then residual volume. चलो लिखो इससे पहले ये वॉल्यूम्स हैं, these all are volumes, write this down. So these all are what? These are the volumes. ठीक है, अब इनको हम बहुत ही आराम से और धैर्य से पढ़ेंगे। एक बार में समझ आ गया आ गया, ठीक है, और एक बार में बहुत अच्छे से समझ में आता है। ठीक है बच्चा, भरोसा रखो और बहुत आराम से समझना। इसके नोट्स आप बाद में भी बना सकते हो, पहले आप सिर्फ इसको समझो। ठीक है, पॉज करके बाद में बना लेना जो बनाने हैं तुम्हें। चलो अब ना हम एक बिल्कुल सिंपल वर्जन बनाएंगे इसका, एक टेबल बना के दूंगी तुम्हें फुल फ्लेज, ये तुम्हारे एंड तक काम आएगा और इसी से ही पढ़ना। ठीक है बेटा, तो चलो शुरू करते हैं, हम शुरू करते हैं।
Pulmonary तो बेटा इस तरह से ना कॉपी को टिल्ट करके आप अपना अच्छे से ये टेबल सा बना लेना, ठीक है। चलो ऑलराइट, तो सबसे पहले बेटा जिस वॉल्यूम की हम बात करेंगे वो एक बिल्कुल सिंपल सी वॉल्यूम जिसका नाम है टाइडल वॉल्यूम। क्या नाम है? Tidal volume. सबने टाइडल वॉल्यूम का नाम सुना होगा। टाइडल वॉल्यूम नॉर्मली आप अभी जो इनहेल कर रहे हो, जो एक्सहेल कर रहे हो, वो आपकी टाइडल वॉल्यूम है, ठीक है। टाइडल वॉल्यूम का शॉर्ट फॉर्म हम लिखते हैं टीवी। क्या लिखते हैं? टीवी। सो टाइडल वॉल्यूम क्या है? It's the volume of air you inhale और एक्सहेल नॉर्मली। कोई एफर्ट नहीं लग रहा, कुछ नहीं हो रहा, तुम बस सांस ले रहे हो भगवान भरोसे, नॉर्मल। तो वो आपकी क्या है बेटा? टाइडल वॉल्यूम, ठीक है। ये बात समझ में आई। इसकी वैल्यू होती है 500 ml। कितनी होती है? 500 ml। So it is the volume of air, volume of air in और आउट नॉर्मली। इन और आउट का मतलब इनहेल्ड और एक्सहेल्ड नॉर्मली, ये मैडम ने अपने वर्जन में लिख दिया, ठीक है। इसकी वैल्यू है बेटा 500 ml। वैल्यू सबकी याद करनी है क्योंकि इसमें से क्वेश्चन आता है। This is one of a favourite question of the examiner, ठीक है। अगला inspiratory reserve volume, inspiratory reserve volume जिसका शॉर्ट फॉर्म है आई आर वी, ठीक है। ये क्या है? तुम नॉर्मली सांस ले रहे हो 500 ml अंदर 500 ml बाहर। अब मैंने कहा बेटा जोर से सांस लो, इसमें एक तो मैंने क्या लिया, टाइडल वॉल्यूम 500 ml, ठीक है। दूसरा कुछ एक्स्ट्रा एयर ली जो मैंने जोर लगा कर ली, तो जो मैंने एक्स्ट्रा एयर ली जब मैं जोर लगाकर सांस ले रही हूं, the extra air I have inhaled when I am when I am inspiring forcefully, that is your IRV. Is that clear? जब मैंने जोर लगाकर सांस ली, टाइडल वॉल्यूम तो जाएगा जाएगा, उसके अलावा कुछ एक्स्ट्रा भी गया, उसे मैं कहती हूँ inspiratory reserve volume. So this is the additional volume of air, additional volume of air inhaled during, during forceful inspiration. इसका वैल्यू भी याद रखना है 2500 से 3000 एमएल। ठीक है। अब अगर मैं जोर लगाकर सांस इनहेल कर रही हूं तो मैं यार जोर लगाकर बाहर भी तो लेके जा सकती हूँ ना यार। सो, जैसे इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम होता है वैसे ही एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम होता है। इसका शॉर्ट फॉर्म है ERV। अब बेटा जब मैंने फोर्सफुली इनहेल किया तो मेरे में कुछ एक्स्ट्रा इनहेल हुआ, वो थी IRV। सिमिलरली जब मैंने फोर्सफुली एक्सहेल किया ऐसे करके, तो एक तो 500 ml बाहर गई, दूसरा कुछ एक्स्ट्रा भी बाहर गई जो मेरे जोर लगाने से गई, that is my ERV, that is the additional volume of air exhaled during forceful exhalation. ठीक है, so additional volume of air exhaled during forceful exhalation, इसका वैल्यू क्या होता है बेटा, 1000 से 1100 ml, ये इसका वैल्यू होता है। ठीक है, अब अगली बेटा वॉल्यूम है रेजिडुअल वॉल्यूम। ठीक है, ये क्या है, RV। बेटा आप ना अपना पूरा एड़ी चोटी का जोर लगा लो, उसके बाद भी जितना मर्जी जोर लगा लो, उसके बाद भी लंग्स में कुछ अमाउंट ऑफ एयर अंदर रह जाती है। जो रह जाती है उसे रेजिडुअल वॉल्यूम कहते हैं। ठीक है, अब वो क्यों रह जाती है? हमने Breathing में किया था कि अंदर प्रेशर कम होता है, होता है ना बेटा, हमारे लंग्स में प्रेशर कम होता है, बाहर ज्यादा होता है, तो इनहेलेशन होती है, होती है। तो हमारा जो अंदर का प्रेशर जो कम होता है वो नेगेटिव में चला जाता है। किसमें चला जाता है? नेगेटिव में।
इसलिए हमारी Breathing को नेगेटिव प्रेशर Breathing कहते हैं, ठीक है। जब भी ध्यान से सुनो, इनहेलेशन होती है तो हमारा प्रेशर अंदर कम होता है, बाहर ज्यादा होता है तभी इनहेल करते हैं। तो हमारा बाहर के कंपैरिजन में अगर बाहर को जीरो मानकर चलो तो अंदर माइनस फोर माइनस फाइव तक चला जाता है। तो वो नेगेटिव प्रेशर इसलिए बनता है ताकि एयर अंदर जाए, तभी हमारी Breathing नेगेटिव प्रेशर Breathing है। तो बेटा नॉर्मल कंडीशन में भी हमारा प्लूरल कैविटी में प्रेशर हमेशा हल्का सा नेगेटिव रहता है ताकि लंग्स के अंदर कुछ अमाउंट या कुछ वॉल्यूम ऑफ एयर रहे। अगर वो एयर रहेगी जिसे हम रेजिडुअल वॉल्यूम कहते हैं तो हमारी एल्वियोलाई के कोलैप्स होने के चांसेस कम होते हैं। तो इसलिए रेजिडुअल वेस्ट नहीं होती, ये जरूरी होती है। समझ में आई बात? What is residual volume? वो एयर जो जितना भी जोर लगा लो हमेशा लंग के अंदर रहेगी, और वो क्यों रहेगी? Because there is always a little negative pressure inside जो उस एयर को होल्ड करके रखता है, और अगर वो रहेगी that will be protective for your lungs, क्योंकि लंग्स कोलैप्स नहीं होंगे, right? So what is residual volume? It is the volume of air, volume of air remain in the lungs even after forceful expiration. इसका वैल्यू कितना होता है बेटा? 1100 से 1200 एमएल, ठीक है। क्लियर है इतना, राइट? इतना क्लियर है। सो, इसका अगर डेफिनेशन आपको कुछ भी ऐसे लगे तो अगर आपको लग रहा है आपको मेरी राइटिंग नहीं समझ आ रही है कुछ भी, आप, अ, एनसीईआरटी से भी देख सकते हो, ज्यादा फोकस समझने पे करना, ओके। चलो अब बेटा होता क्या है यहाँ पर, अब मैंने कहा तुम जोर लगाकर सांस लो, एकदम जोर लगाकर सांस खींचो, इनहेल करो। इस टाइम पे मेरे पास क्या आ रहा है, मेरे पास टाइडल वॉल्यूम भी आ रहा है और एक्स्ट्रा एयर भी आ रही है। उस एक्स्ट्रा एयर का नाम क्या है? आईआरवी। अगर मैं इन दोनों को जोड़ दूं तो सम टोटल ऑफ वॉल्यूम क्या बनता है? कैपेसिटी। तो मतलब टीवी टाइडल वॉल्यूम और इंस्पायरेटरी कैपेसिटी दोनों जुड़कर बेटा क्या बनाती हैं? इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, सॉरी, दोनों जुड़कर क्या बनाती हैं? इंस्पायरेटरी कैपेसिटी, ठीक है। तो inspiratory capacity that is IC किसके जुड़ने से बनी? टाइडल वॉल्यूम प्लस आईआरवी, ठीक है। तो ये इंस्पायरेटरी कैपेसिटी क्या कहती है कि ये टोटल वॉल्यूम ऑफ एयर है। पहली बात, अगर डेफिनेशन का क्वेश्चन आए तो जब भी कैपेसिटी की बात करेंगे तो वो टोटल वॉल्यूम की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे? टोटल वॉल्यूम की। आगे टोटल वॉल्यूम लिखा होगा डेफिनेशन में। तो जैसे अगर मैं बात करूं इंस्पायरेटरी कैपेसिटी की डेफिनेशन क्या है? Total volume of air inhaled during normal expiration. क्या हमने यहाँ पर फोर्सफुली एक्सहेल किया? हमने यहाँ पर फोर्सफुली एक्सहेल नहीं किया। Tidal volume normal in and out, normal out किया, पर इनहेल कैसे किया? फोर्सफुली। तो इसलिए हमने नॉर्मल एक्सपायरेशन यूज किया। अगर हम फोर्सफुली एक्सपायर कर रहे हैं तो फोर्सफुली एक्सपायर करते वक्त हम दो एयर बाहर निकाल रहे हैं, एक ईआरवी और दूसरा टीवी। तो ये बेटा हुआ आपका expiratory capacity. So EC is equal to TV plus ERV. अब इसमें हमने इंस्पायर कैसे किया? इंस्पायर कैसे किया? नॉर्मली, बट हमने एक्सपायर कैसे किया? Forcefully. So it is a total volume of air exhaled during normal inspiration, opposite to that. Okay, yes. अब अगर मैं इन तीनों को जोड़ दूं, मतलब मैंने इनहेल भी फोर्सफुली किया, एक्सहेल भी फोर्सफुली किया, तो जो भी मेरे एयर का आदान प्रदान हुआ है उसको मैं बेटा क्या बोलूंगी? Vital capacity. This is vital capacity. So vital capacity, that is VC, is equivalent to what? It is equivalent to your IRV plus TV plus ERV. That is, which says total volume of air inhaled during forceful expiration या vice versa. मतलब इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, total volume of air exhaled during forceful inspiration या total volume of air inhaled during forceful expiration. दोनों वे में बोल सकते हैं। मैं पहले फोर्सफुल इंस्पायर करूं, बाद में फोर्सफुल एक्सपायर करूं, या पहले फोर्सफुल एक्सपायर करूं, बाद में फोर्सफुल इंस्पायर करूं, जो भी उस टाइम पर मेरी टोटल वॉल्यूम बन रही है वो सारी क्या है मेरी वाइटल कैपेसिटी। ठीक है। अब बेटा, अब बड़ा important, FRC, functional residual capacity, वो बनती है ईआरवी और आरवी के टोटल से। इसको ध्यान से समझना।
F R C, ठीक है। ये किसके सम से बन रही है? E R V plus residual volume. All right बच्चा, चलो अब इसको देखते हैं। ओके, अब बेटा मैंने कहा, मैंने कहा कि एफ आर सी क्या है मेरी, एफ आर सी क्या है? टोटल, क्योंकि ये कैपेसिटी है तो टोटल तो मैं लगाऊंगी। Total volume of air remain in the lung after normal expiration, after normal expiration. मतलब एफआरसी किसके सम से बनी थी, किसके सम से बनी थी? आरवी प्लस ईआरवी, ठीक है। अब बेटा ध्यान से सुनना मेरी बात, मेरे पास ये लंग है, इस लंग में क्या प्रेजेंट है? रेजिडुअल वॉल्यूम, जो हमेशा रहेगी, तुम कुछ भी कर लो, ठीक है। एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम जो फोर्स लगाने से बाहर जाती है, टाइडल वॉल्यूम जो नॉर्मली इन और आउट होती है, ठीक है। अब बेटा, अब बेटा ध्यान से सुनना ये बात, ध्यान से। अगर मैं नॉर्मली इंस्पायर कर रही हूँ तो मेरे पास टाइडल वॉल्यूम आई, ठीक है। अगर मैं नॉर्मली एक्सपायर करती हूँ तो ये टाइडल वॉल्यूम बाहर जाती है, ठीक है। So whenever I expired normally, मैंने नॉर्मली एयर बाहर फेंकी तो मेरे साथ क्या हुआ, मेरी टाइडल वॉल्यूम चली गई, चली गई। जब मैंने नॉर्मली एक्सपायर किया, मेरी टाइडल वॉल्यूम चली गई, तो मेरे लंग के अंदर क्या बचा? एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम और रेसिडुअल वॉल्यूम, जिसको मैं कलेक्टिवली क्या बोलती हूँ? फंक्शनल रेसिडुअल कैपेसिटी। यही बोला ना मैंने, total volume of air remain in the lung after normal expiration, क्योंकि नॉर्मल एक्सपायरेशन में बाहर क्या जाता है? टाइडल वॉल्यूम जाती है, तो मेरे में जो बचा वो क्या है? फंक्शनल रेसिडुअल कैपेसिटी। अब दूसरी बात, अब हम सारे दोबारा से एक बार देखते हैं। अगर मैं बोलूं कि जब मैं फोर्सफुली एक्सपायर करती हूँ तो मेरे अंदर क्या है, मैंने डेफिनेशन बोल, में बोला रेसिडुअल वॉल्यूम, बिल्कुल ठीक है, क्योंकि जब मैं फोर्सफुली एक्सपायर करूंगी तो मेरी ईआरवी भी चली जाएगी, तो जो बचा वो मेरा रेसिडुअल वॉल्यूम है, ठीक है। सो रेसिडुअल वॉल्यूम आपने फोर्सफुली एक्सपायर किया, जो बाहर चली गई वो आपकी ईआरवी थी, आपने फोर्सफुली एक्सपायर किया तो आरवी बची, दैट इज रेसिडुअल वॉल्यूम। अब आगे आते हैं, तो जब आप नॉर्मली एक्सपायर कर रहे हो तुम्हारे अंदर क्या प्रेजेंट है, ईआरवी। क्या प्रेजेंट है बेटा आपके अंदर, क्या प्रेजेंट है, ईआरवी और आरवी दोनों को मिला के फंक्शनल रेजिडुअल कैपेसिटी, ठीक है। और टीवी मेरे पास नॉर्मली होती है। अब मैंने बेटा क्या किया, मैंने क्या किया, अगर मैं फोर्सफुली इंस्पायर करती हूँ, इफ आई इंस्पायर फोर्सफुली, तो मेरे अंदर आरवी भी है, ईआरवी भी है, और साथ में मैं क्या लेकर आ रही हूँ, अगर मैं फोर्सफुल इंस्पायर कर रही हूँ, टाइडल वॉल्यूम भी लेके आ रही हूँ, एक्स्ट्रा भी लेकर आ रही हूँ, तो मेरे अंदर अब क्या क्या आएगा, टीवी भी आएगा, आईआरवी भी आएगा, ठीक है, ये सब आएगा। जब मैंने क्या किया, मैंने फोर्सफुल इंस्पायर किया, मेरे अंदर ये दोनों तो थे ही, ये दोनों भी आ गए। अब इन सबको मिला के मैं क्या बोलूंगी, TLC, total lung capacity. Okay, तो टोटल लंग कैपेसिटी क्या होता है, जब आप फोर्सफुली इंस्पायर करते हो, जो भी volume, total volume of air आपके लंग के अंदर प्रेजेंट है उसे आप टीएलसी कहते हो, टोटल लंग कैपेसिटी। तो टोटल लंग कैपेसिटी का आप क्या फॉर्मूला बना सकते हो, IRV plus TV plus ERV plus residual volume. इन तीनों के सम को हम वाइटल कैपेसिटी कहते हैं। तो ये फॉर्मूला भी बन सकता है, तो घबराना नहीं है, ठीक है। So what is the total lung capacity बेटा, टोटल लंग कैपेसिटी क्या हुई, total volume of air, total volume of air present in the lungs, total volume of air present in the lungs during forceful inhalation, या कह लो आफ्टर, आफ्टर वर्ड ज्यादा बेटर रहेगा क्योंकि जब आपने इनहेल कर दिया उसके बाद आपके लंग के अंदर क्या है, that is your total lung capacity, जिसे आप टीएलसी कहते हो, जो सबके सम से बनती है। आई होप बेटा कि आपको ये अच्छे से समझ आया होगा, राइट। सो ये थी आपकी पल्मोनरी वॉल्यूम्स एंड कैपेसिटीज। हमेशा की तरह मैम आपको ऐसे तो जाने नहीं देगी, क्यों? जब तक क्वेश्चन नहीं करेंगे कैसे पता चलेगा बच्चों आपको आता है या नहीं। हम्म, चलो, during inspiration the volume of thoracic cavity increases because of, question कह रहा है जब आप इनहेल करते हो उस टाइम पर आपकी जो वॉल्यूम है थोरेसिक कैविटी का वो बढ़ता है। क्यों बढ़ता है?
Contraction of diaphragm and external intercostal muscle, relaxation of diaphragm and external intercostal muscle, contraction of diaphragm and relaxation of external intercostal muscle, relaxation of diaphragm and contraction of internal intercostal muscle. ऐसे क्वेश्चन को करने के लिए you need to make sure कि जब इंस्पायरेशन होती है तो कॉन्ट्रैक्शन ही होती है, ठीक है, मसल की, पता है ना आपको। तो जहां जहां रिलैक्सेशन है उसको पहले ही निकाल दो। अगर आपको सिर्फ इतना भी पता है कि किसी भी मसल का रिलैक्सेशन नहीं होता and you are not sure about the muscle, you can still crack the answer. Yes, तो फर्स्ट में ही पूरा कॉन्ट्रैक्शन है, बाकी सब में रिलैक्सेशन है। तो बेटा कॉन्ट्रैक्शन होता है डायफ्राम का और एक्सटर्नल इंटरकॉस्टल मसल का, जिससे आपका वॉल्यूम बढ़ता है, प्रेशर कम होता है और एयर अंदर आती है from high pressure to low pressure. तो इसका आंसर क्या बनेगा बेटा? फर्स्ट। ऐसा क्वेश्चन आता है इसमें से। आगे, additional volume of air a person can inspire by a forceful inspiration. IRV, ERV, IC and EC. IRV is inspiratory reserve volume, ERV is expiratory reserve, IC is inspiratory capacity and EC is expiratory capacity. अब उसने टोटल वर्ड नहीं यूज किया तो कैपेसिटी तो निकाल दो, ट्रिक बताई थी ना, टोटल लिखा होगा तो वो कैपेसिटी होगा, तो कैपेसिटी वाले निकाल दो, ठीक है। एडिशनल है, एडिशनल आई है कब? जब तुमने फोर्सफुली इंस्पायर किया, so that means that is your inspiratory reserve volume. So answer बेटा अगेन क्या बना? वन। यस, सिंपल है यार, सब सिंपल है। चलो, read the following statements and find the incorrect one. Conducting part is the site of actual diffusion of O2 and CO2 between blood and atmospheric air. The trachea, primary, secondary and tertiary bronchi, initial bronchioles are supported by incomplete cartilaginous rings. The movement of air into and out of the lung is carried out by creating a pressure gradient between lungs and atmosphere. The volume of air involved in breathing movements can be estimated by using a spirometer. Yes, बताइए क्या होगा बेटा इसमें? Yes, very easy, very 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 easy. Incorrect ढूंढना है, गलत ढूंढना है। तो बेटा कंडक्टिंग पार्ट कौन सा था? Right from nostrils to terminal bronchiole. और इसने क्या बोला कि कंडक्टिंग पार्ट O2 CO2 का एक्सचेंज करता है, वो कौन करता है? वो रेस्पिरेटरी पार्ट करता है। कंडक्टिंग पार्ट तो सिर्फ एयर को कह लो कंडीशन करता है। कंडीशन करना मतलब ठंडी को गर्म करना और क्लीन करना, मॉइस्ट करना, ये काम करता है। तो आंसर बेटा यहाँ पर भी वन बना। आज ज्यादा ही आंसर वन आ रहे हैं। चलो next, Match the following column 1 and 2. This is most one of the most favorite question जो NEET में आता है। मैच द फॉलोइंग में इधर सीधा वॉल्यूम्स के, अ, वैल्यूज आ जाएंगे या फिर कैपेसिटी आती है और आपको उसका टोटल वोटल लगाना होता है, ठीक है। आईआरवी की वैल्यू बेटा कितनी है? 2500 से 3000। ईआरवी की वैल्यू कितनी है? 1000 से 1100। रेजिडुअल वॉल्यूम की कितनी है? 1100 से 1200 एंड टाइडल वॉल्यूम की 500। तो इस तरह से मैच द फॉलोइंग भी क्वेश्चन आते हैं, तो ऐसा क्वेश्चन बेटा जरूर करना आप, ठीक है। Alright, next, A healthy man can inspire or expire approximately dash of air per minute. So यहाँ पर बेटा मैं आपको एक चीज बताऊंगी जिसका नाम है मिनट वेंटिलेशन। एक मिनट में आप किन, कितना वेंटिलेट करते हो, कितना ब्रीद इन ब्रीद आउट करते हो। इसका एक फॉर्मूला है tidal volume into number of breath per minute. तो इसलिए ये पर मिनट के हिसाब से आता है, तभी इसे मिनट वेंटिलेशन कहते हैं। टाइडल वॉल्यूम होता है 500 और आप एक बार में कितनी ब्रेथ लेते हो? 12 से 16 टाइम। और जब आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो आपके पास वैल्यू आ जाएगी 6000 से 8000 एम एल पर मिनट, जो आपका मिनट वेंटिलेशन है। दैट मीन्स आपने एक मिनट में a healthy man can inspire और एक्सपायर, आपने एक मिनट में कितना इंस्पायर एक्सपायर किया? 6 लीटर से 8 लीटर पर एम एल या 6000 से 8000 एम एल पर मिनट। आंसर बन गया आपका थर्ड, राइट। तो बेटा इस तरह से अगर ये क्वेश्चन आया तो आप कर लेना, ठीक है। ये मिनट वेंटिलेशन का क्वेश्चन था और ये मिनट वेंटिलेशन होता है, मतलब व्हाट इज मिनट वेंटिलेशन कि एक मिनट में आप कितना इंस्पायर या एक्सपायर कर सकते हो, that is your minute ventilation. Alright, so ये चीज बेटा बिल्कुल मत भूलना पल्मोनरी वॉल्यूम्स एंड कैपेसिटीज की, इसलिए मैंने सीधा क्वेश्चन के फॉर्म में ही आपको समझाया है। Uh, so what is minute ventilation? It is the volume of air in or out per minute, per minute, that is your minute ventilation. Okay, एक आपकी बेटा एल्वियोलर वेंटिलेशन भी होती है। एल्वियोलर वेंटिलेशन ये क्या होता है? देखो हमने एक एनाटॉमिक डेड स्पेस करी थी कि वो जगह जिसमें बिल्कुल भी गैसेस का एक्सचेंज नहीं हो रहा। तो अब बेटा मिनट वेंटिलेशन था, कितनी एयर आ रही है कितनी जा रही है पर मिनट वेंटिलेट हो रहा है, बट एल्वियोलाई में कितनी एक्सचेंज हो रही है वो आपकी एल्वियोलर वेंटिलेशन है, मतलब एल्वियोलाई के पास कितनी जा रही है। एनाटॉमिक डेड स्पेस में आपकी बेटा जो एयर जाती है वो 150 ml होती है आउट ऑफ 500, और जो एल्वियोलाई में जाती है जैसे आपकी टाइडल वॉल्यूम होती है 500, इस 500 का एल्वियोलाई में जाता है 350 ml और एनाटॉमिक डेड स्पेस में जाता है 150 ml, ठीक है। अगर alveolar dead space, sorry anatomic dead space वाला निकाल दें एल्वियोलाई में तो 350 गया, और अगर एल्वियोलाई का वेंटिलेशन पूछा है तो आप फिर फॉर्मूले में 350 इंटू 12 टू 16 लगाओगे, तो जो भी आएगी पर minute that will be your alveolar ventilation, ठीक है। तो मिनट वेंटिलेशन में आप पूरा टाइडल वॉल्यूम लोगे, एल्वियोलर में आप पूरा नहीं लोगे, सिर्फ आप 350 लोगे, right. All right, so this was all about the pulmonary volumes, the mechanism of breathing and the respiratory tree. I hope आप इसको थोड़ा सा अच्छे से स्टडी करोगे एंड और क्वेश्चंस अच्छे अच्छे लगाओगे। I'll meet you in the next class where we will be discussing the transport of gases. Yes, definitely, and the exchange of gases. Bye bye. Till then, take care and study hard.